दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि pm kisan samman nidhi योजना का स्टेटस चेक करने के लिए जब भी आप जाते हैं तो वहां पर मोबाइल नंबर या registration number मांगता है। तो अगर आपके पास मान लीजिए मोबाइल नंबर भी नहीं आपको पता है कि कौन सा मोबाइल नंबर आपने दिया था, तो उसके बाद registration number की बात आती है तो registration number भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। तो फ्रेंड, आपको अपना स्टेटस चेक करने के लिए registration number निकालना होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप अपने Aadhar No. से ही अपना registration number निकाल सकते हैं अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अपने आधार कार्ड से pm kisan samman nidhi योजना का registration number निकालने के लिए सबसे पहले आपको pm kisan samman nidhi योजना के पोर्टल पे आ जाना होगा। इसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके सीधे आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे, या तो आप सर्च भी कर सकते हैं pm kisan dot G O V dot in. तो यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस। तो आपको बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक कर देना होगा। बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर और registration number. तो हमें registration number ही प्राप्त करने हैं। तो registration number प्राप्त करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है कि नो your registration number, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आप registration number प्राप्त कर सकते हैं मोबाइल नंबर के द्वारा और Aadhar No. के द्वारा। तो यहाँ पे मैं Aadhar No. के द्वारा चेक करने वाला हूँ। तो Aadhar No. पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना Aadhar No. डाल देना होगा। Aadhar No. डालने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा है, कैप्चा यहाँ पे भर दीजिएगा और कैप्चा भरने के बाद गेट मोबाइल ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं लिख रहा है कि OTP has been sent at Aadhaar registered mobile number. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालना होगा जहाँ पे लिखा है मोबाइल ओटीपी। अगर आपके पास वो वाला मोबाइल नंबर नहीं है तो आप बिना ओटीपी डाले ही गेट डिटेल पर क्लिक कर सकते हैं। तो गेट डिटेल पर मैंने क्लिक कर दिया विदाउट ओटीपी के, और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं बिना ओटीपी के ही registration number आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा registration number आ चुका और यहाँ पे हमारा नाम आ चुका है। तो इस registration number को आपको कहीं पर नोट कर लेना होगा या कॉपी कर लेना होगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप अपने Aadhar No. के द्वारा ही आप अपना registration number प्राप्त कर सकते हैं और आप इस registration number से pm kisan samman nidhi योजना का बेनिफिशियरी स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।